ऐसे ही सब यात्रा निकलते रहेंगी, जो जो इलेक्सिन नजदी आएगा, सब यात्रा ही निकालते रहेंगे और उटना रोज करते रहेंगे किरसन पाल जी की तेरामी है, उस पे हमारे हैं सभी गामों के लोगों ने, मेरे खेल 15-60 लोगों ने मुंडन कराया है पिल्कुल हलका काम नहीं करेंगे अब की बार पूरा ठोस काम लेके चलेंगे जो की आरपार की ड़ाई हम सुरू कर दी जाया हमार साधे 6 लाग से इसको हराएंगे पारिश हो सर्दी हो कैसा अभी मौसम हो हमारे किसान भाई बैठे हुए धरने पर हम बैठे रहेंगे और आखरी साध तक हमारा ये संगर से जारी रहेगा इंस्टा फीड कर डिजिटल पेट्फॉर्म देख रहे हैं आप और इस समय मैं आप सभी को बता दूं कि इस समय जो है एक बार फिर जो है मैं मोहने सहीजा कट की बात करने वाला हूँ लेकिन आपको बता दूं कि यहां पर जो है आप प्ष्ली बार तो किसी और गाम मैं भी नकालेंगे उससे ऐसे ही सभ यात्रा निकलते रहेगी सभ विप्वार लोगों को समचित विपक्स क्यों है विपक्स उन्हें बोट नहीं दी थी उन्होंने हमने पहले उनकी बोट दी थी अब हमें को विपक्स बताता हो उस पर क्या सबूत है क्या विपक्स है कौन सी पार्टी सब सब मंतर रखते वो सबूत दे अब तो लेंगे ईन्हें को फकार से सब क्रियर हो चुका है उसके और बीचे अधिकारीए कर रहें आपके चैनल का धन्यवाद करता हूँ, जो हमारी बात ले जाते हैं, आज कल तो ऐसी मीडिया होगी है, वो कोई बात ही नहीं सुनते हैं, और नहीं वो कहीं मीडिया में हमारी बात अखवार में या टीवी पर कहीं नहीं दिखाते हैं, मैं सबसे पहला आपका बहुत बहुत और रहा सवाल इस बात का आज किरसनपाल जी की तेरामी है उस पे हमारे हैं पूरे सभी गामों के लोगों ने मेरे खाल 50-60 लोगों ने मुंड़न कराया है और उसके जो है मेरे खाल 5-7 दिन पहले जो हमने उसकी सभ्यात्रा जो निकाली थी उसकी वज़े से वह बनती है एक बेहिं हिंदुरीतिरी रिवाज के इसाब से आगें तेरामी मन नीची है तो आज हमने तेरामी मन आई है और आगे का कदम यह है जो भी अगले इत्वार को जो निन्न लिया है हमारी देखो जी च्छे लाग से पहले जीता था ये और अब की बार साधे च्छे लाग से इसको हराइंगे हाँ जी आपका डिसीजन है गाम गाम हम जा रहे हैं एक टीम ऐसी बना दी है हमने दस पांच अग जो गाम गैल जाएंगी और ये समझाएंगी एक बेक किरसन पाल का वसलियत क्या है अगर आपका जो यह नहीं हम पक्स में नहीं हम तर्फ कर सनपाल का ही विरूद करेंगे पर आगे जी तो कोई हमें राजमीती से मतवल नहीं हमारे किसाम तो सिरफ अपनी वो चाहते हैं अग बही हमारी मांग पूरी हो और रस आगे कि खेट की कीमत देड जाहरा को फेस Commission पर उनियार तरह में देडिए के अग्राहीं है चाहते हैं अगल जो तबहारी में यह सपैने तुमा derive करेंगे हमारी づों mec इन की मारी हो जो जोंगाने क्यां काम करेंगे हमाराひमारा जो धरना है जब तक चलता रहेा गा जब तक हम सरकार को जुका नहीं देते। तक हमारा धरना जारी रहेगा, बारेश हो, सर्दी हो, कैसा हभी मौसम हो, हमारे किसान वहाई बैठे हुए धरने पर हम बैठे रहेंगे और आखरी साज तक हमारा ये संगर से जारी रहेगा और हम लड़ते रहेंगे। परेश करते हैं आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मंतरी जी ने अभी बगौला किसी प्रोग्राम में बोला था कि मैं कट बन वाऊंगा। लेकिन मैं मंतरी जी से यह पूछना चाहता हूं कि जब हम बामनपालों की सरदारी के साथ मैं लगवख साथ साथ लोगों की सरदारी दिल ली गई थी और हमारे नरंदर चेर्मेंट जी ने मंतरी जी के समकसिक बात कही थी मंतरी जी आप अनौंस कर दीजिए कि सरदारी आप जाएए आपका कट बन जाएगा मंतरी जी ने कहाता नहीं भाई मैं नहीं कहूंगा क्यूं बल जिस परकार से तुमने सीम साथ की चुबान पकड़ ली थी आप मेरी भी पकड़ लोगे अब उन्होंने परसों बगोला किसी गार्डन में प्रोग्राम हुआ था उसमें बोला है कि मैं कट जरूर बन वाऊंगा चाहिए ये धरती धर से उधर हो जाए तो मैं यह पूछना चाहता हूं सांसर साब से कि उस दुन आप कहां थे जब हम सरदारी कसा दिल्ली गए थे उस दुन तो आपने दो मिनिट में मना करती थी नरंदर चेर्पें से अब उनको डर लग रहा है उनको हार सताने लगी है जहां जा रहे हैं वहां डर का महौल उनको देख रहा है हार नजर आ रही है देखिए एक आम आदमी सोसल मीडिया के माध्यम से टेलीफॉन के माध्यम से डारेक्टली इंडारेक्टली बहुत ज्यादा एफेक्ट डालेगा पूरे इलाके में जिस परकार से उन्होंने बनियों के लिए हमारे जो यह बनिये होते हैं वैसे समय उनके लिए बोला है कि इनको टिकट विकट नहीं मिलेगी ना बोट मिलेगी गामों में अपना उस पे ठरे पे बैठिये और मलत तोलिए तो यह मंदरी जी ने जो जातिवाद बोला है ना यह बहुत गलत बोला है इसका असर उन्हें एलेक्शन में जरूर मिलेगा और उन्हें हार का सामना देखन बढ़ेगा निशेतर रूप से जो है दो सबसे प्रॉपर मुद्धे हो गए कि किसानों को कटना मिलना हो एक वैसे समाज को इस तरीके से नीचे देखिए मैं आपको पत्रकार जी मैं आपको एक बात और बताना चाहता हूँ देखिए मंत्री जी ने बीजे पी सरकार ने कि किसानों के साथ में बत्तमी जी करी है चाहें वो ड्यालपुर का और अपना चंदावली का धरना हो मोहने का धरना हो किसानों का मिंड कोला का मंत्री जी जब सीम साब भूसना कर गए तो उने अपत्ति क्या है जो वो अनौंस करेंगा जीस्टी पैसा हमारा ही तो है वो बल् जब हमारे इस एरिया में बाड आती है और हमारे महनागाम के बिज़ पे आते हैं वहां से पूरा एरिया डूब जाता है उनको वह चीज नहीं देखी कि यहां पर इलिवेटेड की जुरत है यहां पर उतार चड़ाब की जुरत है उन्हें केवल बोट की राजनीती कर रहे मैं तो आम बोटर से यह कहना चाहूंगा कि आपके हाथ में एक ही चीज है बस बोट उसका सही उप्योग करो